हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ Vitiligo का मेकअप, यानी कि जिसे वाइट पैच भी कहते हैं, फुलबेरी भी कहते हैं, उसका मेकअप लेकर आई हूँ और वो भी waterproof. इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कि आपने कैसे मेकअप करना है जिससे आप Vitiligo यानी कि फुलवैरी या फिर वाइट पैच को हाइड कर सकते हैं। सो, सबसे पहला स्टेप है CDM यानी कि क्लींजिंग, टोनिंग और मॉइस्चराइजिंग। ये पक्का होना चाहिए कि skin अच्छे से क्लीन हो, उसमें कोई भी डर्ट, ऑयल ना हो। इसके बाद आपने सेकंड स्टेप लेना है प्राइमर। आप चाहें तो skin के अकॉर्डिंग भी प्राइमर ले सकते हैं, लेकिन Vitiligo में क्या होता है, अल्ट्रा अंडर बेस प्राइमर ही यूज़ किया जाता है जिससे skin हाइड्रेट होती है। ये कुछ इस तरह के कंटेनर में आपको मिल जाएगा। इसे कहते हैं अल्ट्रा अंडर बेस प्राइमर। अगर आपके क्लाइंट की skin ज़्यादा सेंसिटिव है, उस पर सब कुछ एलर्जी करता है, तो आप यूज़ कर सकते हैं प्रो शीट बैरियर फॉर्म। ये मूस की तरह फॉर्म होता है और इसे आप मेकअप से पहले अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके क्लाइंट की एलर्जी होती है तो। इसके बाद थर्ड स्टेप लेना है डर्मा कलर का, जिसमें आप ले सकते हैं D30 या फिर D32। D30 orange colour का कंसीलर होता है और D32 red colour का कंसीलर है। आप कोई भी इनमें से ले सकते हैं, बट ज़्यादातर D32 ही यूज़ किया जाता है। ये डिफरेंस होता है D32 और D30 में। D30 थोड़ा सा लाइट कलर में होता है और D32 dark red brown में होता है। इसके बाद आपने जहाँ जहाँ पर वाइट पैच है वहाँ पर इस कंसीलर से अच्छे से कवर कर लेना है। इसे आप ब्रश से भी अप्लाई कर सकते हैं। सो फोर्थ स्टेप है, ये अप्लाई होने के बाद आपने यूज़ करना है फिक्सिंग पाउडर। फिक्सिंग पाउडर में आप यूज़ कर सकते हैं P4। इसे आपने लगा रहने देना है। इस पाउडर को आपने काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लगाना है, इसे आपने रिमूव नहीं करना है और इसे skin पर लगा रहने देना है ताकि जो क्रीम और पाउडर अच्छे से मर्ज हो जाए। तो ये है फिक्सिंग पाउडर डर्मा का। आपने इसमें डर्मा के ही प्रोडक्ट यूज़ करने हैं, कोई और प्रोडक्ट नहीं यूज़ करना अगर आप अपने मेकअप को waterproof बनाना चाहते हैं। तो इस पाउडर को आपने स्पॉन्ज से अच्छे से कंसीलर के ऊपर ही अप्लाई करना है।
पाउडर को अप्लाई करने के बाद आपने 15 मिनट के लिए उसे रेस्ट दे देनी है, यानी कि उसे छोड़ देना है ऐसे ही। तो जो पहले मैंने आपको बताया कि ये मर्ज हो जाएंगे, जिससे आपका मेकअप कम्प्लीटली waterproof हो जाएगा। फिर आपने कोई भी ब्रश लेना है, तो जो आपका एक्सेस पाउडर था उसे आपने सरफेस से रिमूव कर देना है। आपने पाउडर एक्सेस ही लाना है ताकि जो क्रीम और पाउडर मर्ज हो जाए, और 15 मिनट के बाद ब्रश से पाउडर को रिमूव कर देना है। फिर आपने इसे रिपीट करना है अगर नीड हो तो। अगर आपके क्लाइंट के वाइट पैच ज़्यादा हैं, शो हो रहे मेकअप करने के बाद भी, तो आप इसका सेकंड स्टेप यूज़ करें, अदरवाइज़ इसे रहने दें। तो सेकंड लेयर में आपने क्या करना है, जो भी क्रीम आप ले रहे हैं डर्मा कलर की डी थर्टी या डी थर्टी टू, उसे अप्लाई करना है वाइट पैच पर ही। और इसके बाद आपने अप्लाई करना है फिक्सिंग पाउडर। इसे भी आपने 15 मिनट तक रेस्ट देनी है, जिससे ये मर्ज हो जाएंगे अच्छे से और आपका मेकअप हो जाएगा waterproof. और 15 मिनट के बाद आपने जो एक्सेस पाउडर है उसे रिमूव कर देना है। जैसे कि मैंने पहले बताया, ये फ़ोटो में भी दिखाया है कि आपने क्रीम लगानी है, देन पाउडर लगाकर 15 मिनट रेस्ट देने के बाद पाउडर रिमूव कर देना है। फिर एट स्टेप आपने क्या करना है, डर्मा कलर जो स्किन के अकॉर्डिंग है, आप हैंड पर देख सकते हैं। अगर उनके फेस पर ज़्यादा वाइट पैच हैं तो हैंड से आप कलर मैच कर सकते हैं, जॉ लाइन पर चेक कर सकते हैं, या कहीं भी चेक कर कर उनके स्किन टोन के अकॉर्डिंग क्रीम अप्लाई करें। क्रीम को अप्लाई करने के बाद आपने लेना है फिक्सिंग पाउडर। फिक्सिंग पाउडर यहाँ पर आपने स्किन के अकॉर्डिंग लेना है। इसमें आप ले सकते हैं P one, P two, P four, कोई भी स्किन के अकॉर्डिंग फिक्सिंग पाउडर आप यूज़ करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेकअप कंप्लीट होने के बाद आपकी स्किन इवन हो जाएगी, आपकी स्किन पर कोई भी पैच नहीं शो होगा। आप फिक्सिंग पाउडर की जगह एंटी शाइन पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं ऊपर। इससे क्या होगा, आपका मेकअप शो नहीं होगा। और मेकअप फिनिश होने के बाद हमारा लास्ट स्टेप है, आपने क्रीम और पाउडर अप्लाई करने के बाद 15 मिनट वेट करनी है और फिर अप्लाई करना है सेटिंग स्प्रे।
मैं आपको एडवाइस दूंगी कि आप डर्मा कलर का ही फिक्सिंग स्प्रे अप्लाई करें। इससे क्या होगा, आपका मेकअप जो होगा वो waterproof हो जाएगा। मतलब अगर फेस पर पानी भी डलेगा तो वो waterproof ही रहेगा। ये क्लिनजिंग से या फिर कोकोनट ऑयल या फिर मेकअप रिमूवर से ही आपका मेकअप रिमूव होगा, ये रिमूव नहीं होगा, जिससे आपके वाइट पैच शो नहीं होंगे काफ़ी लंबे समय तक। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।